All right ladies and gentleman, तो आज हम बात करेंगे wife के बारे में, स्पेशल grounds जो wife को दिए गए हैं divorce के लिए। तो पहला ग्राउंड है 494, यानी कि बाइगेमी। अगर हस्बैंड साहब दूसरी शादी करते हैं और तो wife के पास ऑप्शन है कि वो divorce ले सकती है कोर्ट जाके। सेकंड आता है रेप। अगर आपके हस्बैंड साहब रेप केस में गिल्टी हेल्ड हो गए हैं तो wife के पास ऑप्शन है कि वो इस बेस पे divorce फाइल कर सकती है। होता ना कई बार कि भाई रेप केस लग गया, अब वो बदनामी नहीं झेल सकती और उसको अलग रहना है, तो वो इस बेस पे divorce ले सकती है। थर्ड आ गया unnatural physical relation, unnatural sex. मान के चलो आपके हस्बैंड साहब आपके साथ या किसी और के साथ अननेचुरल सेक्स करते हैं तो ये भी ग्राउंड है wife के पास कि वो उस बेस पे divorce ले सकती है। अब अननेचुरल नॉर्मल भी हो सकता है या किसी ह्यूमन बीइंग के साथ भी हो सकता है, ठीक है, जैसे जानवर के साथ हो गया ये सब। थर्ड इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट मीन्स होता है नामर्द, भाई जैसे फिजिकल रिलेशन बनाने के लिए इनकैपेबल है तो wife के पास ऑप्शन है कि वो जाके divorce ले सकती है। फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट वो होता है जैसे कि ना मान लो आपके पास ऑर्डर हो गया 125 का, यानी कि wife एक साल से मेंटेनेंस ले रही है 125 में, मान के चलो हस्बैंड है wife है और wife मेंटेनेंस ले रही है एक साल से अपने हस्बैंड से, और एक साल के अंदर उसके हस्बैंड साहब उससे कोई वो नहीं करते, कोहेबिटेशन नहीं करते, मतलब फिजिकल रिलेशन नहीं बनाते, और मेंटेनेंस दिए हुए एक साल हो रहा है, मतलब टोटल एक साल का पीरियड हो गया, तो wife उस चीज़ को ग्राउंड बना सकती है कि भाई मैंने एक साल मेंटेनेंस लिया है और हमारी अब कुछ फिजिकल रिलेशन ऐसा है नहीं, बने नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उस बेस पे भी wife divorce ले सकती है। ओके, मैं आपको एक बार और रिपीट कर दूँ। मान लो किसी का divorce, सॉरी किसी ने मेंटेनेंस डाला wife ने, ठीक है, एक साल हो गया, एक साल तक wife ने मेंटेनेंस लिया पूरा, during that period, during that period husband साहब आए नहीं घर पे फिजिकल रिलेशन बनाने या कुछ भी, तो wife के पास ऑप्शन है कि वो उस चीज़ को divorce का ग्राउंड बना सकते हैं। ओके, अब जो ये सब कहाँ दिया है तो section 13 क्लॉज 2 में बहुत सारे ऑप्शन है, वहाँ पे ये सब दिए हैं। हमने आपको बस शॉर्ट नट एंड शेल में बता दिया ताकि आपको इधर उधर ज़्यादा दिक्कत ना हो। Okay, so I hope it is clear. Okay, bye.